हेलो, आप देख रहे हैं The Lallantop. Director Shoojit Sircar ने Irrfan को पीकू फिल्म में डायरेक्ट किया था। फिल्म सुपरहिट रही थी। इसके बाद शुजीत अपनी अगली फिल्म Sardar Udham Singh में भी Irrfan को ही लीड रोल में लेना चाहते थे, लेकिन उसी समय Irrfan के न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर के बारे में पता चला। शुजीत ने मिड डे से हाल ही में एक बातचीत में बताया कि उन्हें Irrfan की बहुत याद आती है। अपने रिश्ते के बारे में बताते हुए वो बोले कि मैं हर रोज़ Irrfan के बारे में सोचता रहता हूँ, उनका चेहरा भी मेरी आंखों के सामने घूमता रहता है। उनके इलाज के इन पिछले 2 सालों में हम बहुत करीब आ गए थे। उनके आखिरी 10 दिनों में मैं Irrfan की पत्नी sutapa और Irrfan के बेटे बाबिल के साथ फॉलो अप कर रहा था। उस सुबह बाबिल ने मुझे ये खबर बताई। मुझे अब भी महसूस होता है कि Irrfan मेरे साथ हैं और मुझसे बातें कर रहे हैं। मैं उनके जाने के दुख से कभी नहीं उभर पाऊंगा। उन्होंने कहा कि उनकी ये फिल्म Irrfan को समर्पित एक कसीदा है। ये फिल्म उनको दिमाग में रखकर ही लिखी गई थी, लेकिन तभी Irrfan के कैंसर के बारे में पता चला। शुजीत ने कहा कि वो Irrfan के रिकवर होने का इंतज़ार करने के लिए तैयार थे ताकि उनके साथ ही फिल्म बनाएं। मई 2018 में ये खबर भी आई थी कि Irrfan Sardar Udham Singh का रोल करेंगे। उस समय शुजीत ने कहा था कि Irrfan में वो नज़ाकत और गहराई है जो उधम सिंह का रोल करने के लिए चाहिए। इसके साथ ये भी कि Irrfan पंजाब के इतिहास से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। उन्होंने उम्मीद की थी कि Irrfan की तबीयत ठीक हो जाएगी और 2018 के अंत तक वो फिल्म पर काम शुरू कर देंगे। हालांकि Irrfan ने उन्हें उनका इंतज़ार करने से मना कर दिया था। फिल्म के प्रोड्यूसर रोनी ने अप्रैल में पीटीआई से एक बातचीत की थी। इंटरव्यू के दौरान बताया था कि हमने आपस में ये फैसला किया था कि वो इतना कॉम्प्लेक्स रोल करने की शारीरिक हालत में नहीं होंगे और उन्होंने हमें आगे बढ़ जाने के लिए कहा था। उन्होंने हमें ये कहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई और इस सब्जेक्ट पर फिल्म बना ले, इसलिए ये सही नहीं होगा कि हम उनका इंतज़ार करते रहें और कोई दूसरा ये कर ले। उसके बाद इस रोल के लिए Vicky Kaushal को साइन कर लिया गया और फिर लुक भी रिलीज़ हुई। फिल्म की शूटिंग अब ख़त्म हो चुकी है। अब फिल्म की एडिटिंग पर काम शुरू हो गया है। मुंबई मिरर से बातचीत करते हुए शुजीत ने कहा केवल एडिटर और उनके असिस्टेंट ही एडिटिंग रूम के अंदर होंगे। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। वो हर रोज़ शाम 7 बजे से कर्फ्यू से पहले काम बंद कर देंगे। फिल्म को जनवरी 2021 में रिलीज़ किया जाना था। हालांकि ये टारगेट अचीव करना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। वैसे Irrfan को इस रोल में देखना वाकई बहुत दिलचस्प होता। खैर, उन्हें Sardar Udham Singh के रोल में देखना तो भले ही नसीब ना हुआ हो, लेकिन उन्हें एक फिल्म में सरदार के रोल में आप देख सकते हैं। इस फिल्म का नाम है Qissa the tale of a lonely ghost. बेहतरीन फिल्म है, आप देख सकते हैं। ये खबर यहीं तक। देखने के लिए शुक्रिया।